परिचाए से, हम आव्योग के सिध्धान्त को कहां लागू करते हैं? बेटा, हम आव्योग का उप्योग रेखिये समीकरण की प्रणाली की साहत तथा सरल विधी को प्राप्त करने के लिए करते हैं. विभिनिक कम्प्यूटर अनुप्रयोगों के लिए क्या हम आव्योग का उप्योग कर सकते हैं? आव्योग के संकेतन और संक्रियाओं का उप्योग पर्सनल कम्प्यूटर के लिए Electronic Spreadsheet प्रोग्राम में किया जाता है, जिसका बारी-बारी से व्यापार तथा विज्ञान के विभिनिक शेत्रों में प्रयोग किया जाता है, जैसे बजट, बिक्री प्रक्षेपन, लागत दनुमान, प्रयोग के परिणामों के विशलेशन आदी में सर, क्या आव्यूहों का गुणा किया जा सकता है? हाँ, हम आव्यूहों का गुणा कर सकते हैं, इसकी विधी अलग है, क्या तुम सीखना चाहते हो? हाँ सर ठीक है, आज मैं तुम्हें आव्यूहों के गुणन के बारे में सिखाऊँगा उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे एक अदिश से एक आव्यूहों में गुणा करना एक आवियों के योगफल के गुण धर्म को समझना एक अधिश कुणन के गुण धर्म को जानना आवियों के गुणन की विधी को जानना एक आवियों के गुणन के गुण धर्म को समझना एक अधिश से एक आवियों का गुणन आवियो के गुणन के दू प्रकार होते हैं। अधिश गुणन तथा आवियो कुणन। अधिश गुणन आसान है। हम बस एक नियस संख्या लेते हैं जिसे एक अधिश कहा जाता है। तथा उसका गुणन आवियो की प्रतेक प्रविश्थी से करते हैं। दिये गए आवियो ए के लिए दू ए ग्याद कीजिए। दू ए ग्याद करने के लिए प्रतम अधिश गुणन करने के लिए हम सिर्फ एक दू का गुणा आवियो में प्रतिक प्रविष्थी से करते हैं। अथा उत्तर निम्न है। आवियो का रिण आवियो। आवियो के रिन आवियो को घटा A से निरूपित किया जाता है। हम निरूपित करते हैं घटा A बराबर घटा 1A. आवियो के योगफल के गौन धर्म वास्तविक संख्याओं के लिए योगफल के आधार भूद गुण धर्म आव्यों के लिए भी सत्य है मान लिजे कि A, B तथा C, M कुणा N आव्यों हों तब 1. A जमा B बराबर, B जमा A जोकी क्रम विनिमय का गुण धर्म है 2. सहचर्य गुण धर्म है A जमा B जमा C बराबर, A जमा B जमा C 3. योग का तस्समक एक M गुणा N आव्यों ओ इस तरह है कि A जमा O बराबर A 4. योग का प्रतिलों किसी M कुणा N आव्यों A के लिए एक M कुणा N आव्यों B घटा A कह जाता है इस तरह है कि A जमा B बराबर O अदिश कुणन का गुण धर्म स्वाधारण बीजगनित के सभी नियम आव्यों के योगफल या व्यवकलन अत्वा उनके अदिशों के गुणन पर आधारित है प्रथम गुण धर्म है यदि A तथा B समान कोटी की दो आव्यों हों तथा यदि के एक अदिशों तब के ए जमा B बराबर के ए जमा के बी एक अन्य गुण धर्म है यदि के 1 तथा के 2 तो अदिश है एवं यदि A एक आव्यों है तब के 1 जमा के 2 A बराबर के 1 A जमा के 2 A तथा के 1 के 2 A बराबर के 2 के 1 A आवियों का गुणन फल हम दो आवियों का गुणा कर सकते हैं यदी और केवल यदी प्रतम आवियों के स्तंभों की संख्या दूतिय आवियों की पंक्तियों की संख्या के बराबर हो अन्य था दो आवियों का गुणन आपरिभाशित होता है आवियो के गुणन की कोटी है प्रथम आवियो की पंक्ती गुणा दूतिय आवियो का इस्दंब आवियो के गुणन की विधी चलिए अब दो आवियो के गुणन की विधी सीखते हैं आईए एक सामान ने दो गुणा तीन आवियो से एक तीन गुणा दो आवियो का गुणंद करते हैं, उत्तर एक दो गुणा दो आवियो होगा, हम क्रमशा आवियवों को जोड़ते और गुणा करते हैं, हम प्रथम आवियो की पहली पंक्ति लेते हैं, दूतिय आवियो के प्रथम इस्तंभ में एक-एक आवियम में बारी-बारी से नीचे की ओर गुणा करते हैं। हम प्रथम आवियो की पहली पंक्ति के लिए तथा दूतिय आवियो की पहली पंक्ति के लिए करते हैं। परिणाम को ए-21 इस्तिती में रखा जाता है। अंत में हम प्रथम आवियो की दूसरी पंक्ति तथा दूतिय आवियो के दूसरे स्तंभ के लिए करते हैं। परिणाम को A 22 इस्तिती में रखा जाता है, तथा हमारी दो आवियों के गुणन का परिणाम इस प्रकार है। उधारण दो आवियों दिये गए हैं। दिरने लीजिए कि किस आवियों के गुणन A B अथवा B A को परिभाशित किया गया है, तथा उसका आगलन कीजिए। चूंकि A 2 गुणा 3 है, तथा B 3 गुणा 4 है, उसक्रम में गुणन A B परिभाशित है, तथा गुणन आवियों A B का परिणाम होगा 2 गुणा 4। गुणन B A आपरिभाशित है, चूंकि पहले गुणन खंड B में 4 स्तंभ हैं, किन्टू दूतिय गुणन खंड A में केवल 2 पंगतिया हैं। गुणन को परिभाशित करने के लिए प्रथम आव्यू के स्तंभों की संख्या DTA आव्यू की पंक्ती की संख्या से मेल खानी चाहिए। गुणन एक दू प्रविष्टी देता है। A में पंक्ती 2 तथा B में इस्तंभ एक का डौट कुणन A B में दू एक प्रविष्टी देता है। अंत में B में इस्तंभ 3 और 4 के साथ A में पंक्ती 2 का डौट कुणन लेने पर A B में क्रमशा 2 3 तथा 2 4 प्रविष्टी प्राप्त होती है। अतैव A B को हल किया जा सकता है। पंक्ती अनुसार पहली पंक्ती 1 3 घटा 2 घटा 2 दूसरी पंक्ती घटा 10 11 घटा 10 19 आवियों के कुणन के दोरान विचार किये जाने वाले कुछ बिंदू। यदि A B परिभाशित है तब B A परिभाशित होना चाहिए। आवियों के गुणन की अक्रम विनिमेता यहां तक कि अगर A B तथा B A दोनों परिभाशित हों तो यह आवशक नहीं है कि A B पराबर B A होगा। आवियों के गुणन के गुण धर्म आवियों का गुणन सहचर होता है। उधारनार्थ तीन आवियों A, B तथा C दिये गए हैं। अता निम्ने लिखित पहचान सर्वथा सत्त्य हैं। A B गुणन C बराबर A गुणन B C योग में आवियों का गुणन वितरण होता है। गुणक पहचान का अस्तित्व प्रतेक वर्ग आवियू A के लिए समान कोटी की एक तस्समग आवियू अस्तित्व में इस तरह है की आई A बराबर A आई बराबर A उधारन एक्स तथा Y क्यात कीजिए यदि X जमावाई पराबर है आवियू पंक्ती अनुसार पहली पंक्ती साथ शून्ने दूसरी पंक्ती दू पांच के तथा X घटा वाई पराबर है आवियू पंक्ती अनुसार पहली पंक्ती तीन शून्ने दूसरी पंक्ती शून्ने त एक्स जमावाई तथा एक्स घटावाई दिया गया है। इसे एक तथा दो की रूप में चिनित कीजिए। अब समीकरण एक तथा दो को जोडते हैं। हमें प्राप्थ होता है दो एक्स बराबर आविहू पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती दस शुन्ने, दूसरी पंक्ती दो आठ इसलिए एक्स पराबर है आविहू पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती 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 दूसरी पंक्ती एक चार। अब एक्स जमावाई में एक्स कमान रखने पर तथा हल करने पर हमें प्राप्थ होता है। आविहू का उप्योग समानेता लंबे समीकरन को हल करने के लिए बीच गडित में किया जाता है। पंक्ती एवं इस्तंभों में व्यवस्थित किया गया है। प्रश्णों को और अधिक सहजता से हल करने के लिए इन संख्याओं की गड़ना की जाती है। सारांश A जमा B जमा C बराबर A जमा B जमा C जहां A B तथा C समान कोटी की हैं। के गड़ना A जमा B बराबर के गड़ना A जमा के गड़ना B जहां A तथा B समान कोटी की हैं के अचर है। हम दो आवियों का गड़ना कर सकते हैं यदी और किवल यदी पहले आवियों के संख्या दूसरे आवियों की पंक्तियों की संख्या के बराबर हो। A गुणा B C बराबर A B गुणा C.